देकिये, आज हम पैड वाला बलाउस बनाने जा रहे हैं, इसमें देखिये मैंने पuinely ręतिJanिये हुए है है, इसके लिए इसे डेखोरीट करने के लिए हाफ इंचीज, यहां से देखिए, यहां से हमने 6 इंचीज इसका तीरा लिया है, हम विदाउट स्लीप बना रहे हैं, इसके लिए, इसका आर्मॉल ले रही हूं, वहां से देखिए, जो हमारे पास ब्रेस्ट है, वह हमारे पास है, 36 इंचीज, देखिए, 36 का फॉर्थ पार्ट लेना है हमने, 9 इंच, और जो बेस्ट है हमारे पास, वह है, 28 इंचीज, तो यहां से देखिए, 28 का फॉर्थ पार्ट आएगा, 7 इंच, इसके आगे, 1 इंच हो है, वह हम प्लेट्स डालने के लिए लेंगे, यहां से देखिए, इसे मिला देंगे, यहां से देखिए, यहां से देखिए, जो हमने प्लेट्स डालनी है, वह हम डाल रहे हैं, 11 इंचीज पर, देखिए, उपर से, 11 इंच, और बिर्थ में हमने लेना है, वह हमने लेना है, 3 and half इंच, देखिए, 3 and half इंच, यहांसे भी हम 3 इंच, ले ले लेना है, ऐसे मिलादेगी हैं यहां से इस तरह से हमारी जो है वानेश की प्लेट डग जाएगी कि यहां से देखें यह से मिलाग देखें यह बट चाहिए बलाऊस वह हमें चाहिए 15 इंच आए यहां से कम लेंगे 15 इंच यहांपे से माट कर लेंगे, 15 एंफ तरफ देखिए, यहांसे हम इसे कट कर लेंगे इस करफ से भी हमने स्की कटीं कर देंगे अव कटीं लो में करने आपया में के भी शॉब कर लिकशाने हैं जो प्रापमने अधर्स कर में उसके लीए यहां पिर्फ का वो सेम आपने या अपने लगाना है érerगाफ हम में को में पाड़ कुछ। तरह से यहां पर हमने 11 इंच लिया है उपर सी का निशान इसको बिल्कुल यहां पर सेंटर में रखके हमने इसे अटाज करना है और जो हमारा पैड वाला ब्लाॉज है उसके लिए मेजर्मेंट जो आपने लेनी है वह आपको बीना ब्रा आ के लेनी है अगर आप इसको पैड वाला बना रहे हैं तो मेसमेंट जो है वो बीना ब्रा के लें देखिए मैंने इसके बैक पार्ट की कटिंग भी कर लिए इसके अब यहां से देखिए हम आर मूल की कटिंग करेंगे यहां से कॉआ ही मैंने इसके फślंट पार्ट के लीए गवछे की कटिंग अभी के Ν्येopia के लिए लेकी कटिंग कर लिए है इसके बोटनक बना रहे हूं देखिए यहां से यह जो मैंने दिया है यह 3 इंच लिया है और यहां से हमारे मेंसे तो यह 3.5 इंच आजाएगा हमारा इस तरफ से इसकी भी मैंने 3.5 इंच ही कटिंग की है और जो डाउन किया है वो देखिए 3 इंच डाउन किया हुआ है अब इसके आगे देखिए यहां से तो नेक जो है वो हमें 10 इंच डीप चाहिए देखिए यहां तक भी उपर से निचे 10 इंच और जो बिर्थ है हमारे पास वो यहां से हम कम करें दी तू एन हाफ यहां से भी देखिए तू एन हाफ कि देखिए ओपर से जो है वो मैंने 3 इंच लिया है और यहां नीचे से 3 इंच आफ आप जहां से आप इस तरह से कि देखिए इसके बैक पार्ट की नग की कटिंग कर लिए इस तरह से आएगा मारे बास कि देखिए अब यह देखिए यह मैंने इसके लिए जो लाइन है वो कट कर लिए यह देखिए यह मैं फ्रंट और इसके बैक पार्ट के लिए ले रही हूं आपटी है और यह जो एक सिंकल ले रही हुं मैं इसमें मैंने पैड अटेच करना है यह मैंने शिल्की लाइनिग ली हुई है। अप चाहें अगर आपके पास जो पैबरिक है वो अच्छा ए तो उसके लिए आप सिंकल लाइनिग मैं भी कि पैर्ट अटैज करें इसके साथ बड़ सकते हैं उबटी है रौकट का फैटरिक है इसकी जो थागे नगी ते इसको दबर लेयर लगा लिए एक मीट पैले ही यहां पे और इसके उपर हमें एक पैर्स वाली लेयर लगा देनी है अब यहां से देखिए इस स्थार्इम्ट कर दो पेड़ आटाज करने हैं इसलिए मैं यहाँ पर प्लेट की मार्किंग करोंगी यहां से लेखिए हमने 11 इंची पी जो प्लेट सालनी है और जो बिल्थ में लेना है जो लेना है प्लेयन आफ इंच प्लेट जो प्लेट आएगा हमारा वह आया इस तरह से, देखियें, इस लाइनिंग के उपर आएगा, चलिए हम इसे बनाना स्राट करते हैं, फिर देखनें पहले में जो है, इसका बैक पार्ट बनारी है, इसका फ्रंट पार्ट है, और इसका बूलति साइड रोग है, अब यहां से देखियें, जिस तरह से हमन पार के शेप दी गई है इसे तरह से हमये से सिलाय गळा देंगे यहांपर जो मैंने डोरी ली हुई है इसको मैं इस तरह से बीच में रखना है पार के तरह से क्यांकर है मेरें क्याहते हैं झाल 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 करिए Gilbert कर वेजित यह कर दो में वो भी नहार जब लिपानर जएर जोड़ी किनाना यह जब भीजिल जही है जब लेको इसल दोगा जो जब एंगर को देखिए नहार यह जो पैड है, यह देखे, यह इस तरह से होते हैं, इनको यहांसे इस तरह से हम अंदर की दर जोगा को फोल्ड कर देंगे, और इसका सेंटर और इनको यहांसे फिलनप कर देंगे, इस तरह से इस तरह भी जो है इसका सेंटर इसका जो तॉप है यहां पे इस तरह से इस तरह से खाएंगे आप चाहिए तो इसके साइट में रहने लिए, इसको साइट में रहने लिए ऑफ में इसके साइट में भी जो है यहां पे इस तरह से पूरी तरफ जो है उसे लाई लगा दें निकाल दें देखिए यह हमारे साइडा रही है यहां से इसे अर्खम बंतर की तरफ कर दें निए इस तरह से इसे भी बना देंगे और जो हमारा ग्लाउस आएगा वह इस तरह से आएगा इसके उपर इस तरह से शेप आएगी हमारे पास यह देखिए हमने इसके फैड्स है वह रैट कर लेगे है अब देखिए हम इनको इसी तरह से रहने देगे और यह जो उनने प्लाउस का फैप्रिक हुई हुआ है इसके उपर रखेंगे इस तरह से इस तरह से आजेगा इस मने पास इस तरह से आजेगा इस हुआ हो और लुआ है झाल उआ हुआ है पर दोगगाज प्रवाहाद नहां है आ रहादा प्रवाद हो प्रावगान आ लोगपे हों अजा है वाल रंपवे दोगाद ध्रेश मेश्पाद है अचल को प्रेश लुजब प्रेस्ट और है अजल झाल झाल